हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस palmistry चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस नेटिव की हैंड के एनालिसिस के। इन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि इनकी हैंड के एनालिसिस कर दिया जाए, तो बात करेंगे सबसे पहले इनकी फिंगर की एनालिसिस से। ये इस फिंगर के एनालिसिस के बाद मैं जाऊंगा इनकी हथेली की रंग पे, फिर उसके बाद मैं बात करूंगा इनकी रेखाओं की, फिर बात करूंगा हथेली की क्या शेप है, क्या इंडिकेशन देती है। तो इस सब हम इस वीडियो में सीखेंगे, तो बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं बिना वक्त गवाए हुए। इनका जो लिटिल फिंगर है, ये ये रिंग फिंगर के टॉप फैलेंजेस से भी ऊपर जा चुकी है, तो ऐसे नेटिव को दर्शाता है कि इस नेटिव का कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छा रहेगा। आने वाले समय में इसकी पर्सनैलिटी या बिजनेस रिलेटेड थिंग जो भी करेंगे वो काफ़ी अच्छा होगा। लिटिल फिंगर का मतलब ही होता है ये बुध पर्वत से जुड़ा हुआ। बुध पर्वत का मतलब होता है बुद्धि, दिमाग, बिजनेस। आप कितना तेज है बिजनेस में, कितना दिमाग लगाते हैं उस पॉइंट पे। इसी के साथ अब मैं बात करूं, इनका जो रिंग फिंगर है और इनका जो इंडेक्स फिंगर है, दोनों सामान्य है और दोनों इक्वल है। ऐसे नेटिव को दर्शाता है कि अपना जो लाइफ है बहुत बैलेंस लेके चलते हैं, ना कभी ज़्यादा ना कभी कम, इक्वल हमेशा रहते हैं। और तीसरी बात करूं यहाँ पे इनका जो सैटर्न फिंगर है ये काफ़ी अच्छी मुकाम तक गई हुई है, जो ऐसे नेटिव को दर्शाता है कि आने वाले समय में अर्ली एज में इनके कंधों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत जल्दी आएगी। और ओवरऑल देखा जाए तो फिंगर की एनालिसिस मैं देख पा रहा हूँ, ये बहुत ही अच्छी इंडिकेशन शो हो रही है। इसी के साथ साथ मैं बात कर लूँ, इनकी जो पाल्म की जो शेप है ये स्क्वायरिश शेप बना रही है प्रॉपर। जो जिस किसी का भी स्क्वायरिश शेप का पाल्म होता है वैसे नेटिव को दर्शाया जाता है कि अपने जीवन में बहुत हार्डवर्क करते हैं, कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़्यादा होती है ऐसे नेटिव की, और उस हार्डवर्क के दम पे बड़े-बड़े कंपनी में काम करते हैं या खुद का बिजनेस खड़ा करने का सक्षम रखते हैं। और ओवरऑल पाम की कलर की मैं बात करूं तो यहाँ पे मैं इनकी पाम देख पा रहा हूँ, वाइटिश पिंकिश कलर का पाल्म हो रहा है। तो ऐसे नेटिव को दर्शाता है कि कुछ सर्टेन पॉइंट पे थोड़े सेंसिटिव नेचर के हो जाते हैं, थोड़े इमोशनल होते हैं, लेकिन जहाँ ज़रूरत होता है वहीं पे ये अपना इमोशन दिखाते हैं। करियर के प्रोस्पेक्टिव से बात करूँ तो ये करियर को लेकर काफ़ी सीरियस रहते हैं और उस पॉइंट पे इनका दिमाग काफ़ी अच्छे से चलता है। इसी के साथ मैं बात कर लूँ इनके फिंगर्स के ये जो खरी रेखाएं हैं जो आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से, ये खरी रेखाएं दर्शाती है कि इनका नेचर काफ़ी फ्रेंडली होता है, ये कुछ इस तरह से। और ये फ्रेंडली नेचर मतलब लोगों से बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं, जो कि अच्छी बात है। और दूसरों पे ट्रस्ट थोड़ा जल्दी कर लेते हैं। एक दो तीन मुलाकात के बाद दोस्तों से बातें हुई या कोई फ्रेंड अच्छी मिल गई तो उन लोगों से बातें करके थोड़ा सा ट्रस्ट जल्दी गेन कर लेते हैं। तो थोड़ा सा ड्रॉबैक है, इनको थोड़ा आने वाले समय में धोखा भी मिल सकता है। ये मैं आगे वीडियो में समझाऊंगा। कुछ रेखाएं हैं जो मैं इनके हाथ में देख पा रहा हूँ कुछ इस प्रकार से।
और फिंगर के बीच में मैं गैप्स की बात करूँ तो ये फिंगर काफ़ी बड़ा गैप लेके बैठा हुआ है, इधर भी गैप लिया हुआ है और इधर भी गैप लिया हुआ है। तो ऐसे नेटिव को दर्शाता है कि खर्चीले बहुत होते हैं, मतलब अपने जीवन में जो धन आती है तो वो अपने रहन सहन में गाड़ी, पढ़ाई या करियर से रिलेटेड कुछ भी खर्च करनी है तो ये खर्चीले होते हैं, लग्जीरियस लाइफ जीने की कोशिश करते हैं। और ये गैप जो लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में जो आप गैप देख रहे हैं, इस गैप का मतलब होता है कि फॉरेन से रिलेटेड कनेक्शन, फॉरेन जाना, फॉरेन विजिट करना। और यहाँ पे जो आप गैप देख रहे हैं सैटर्न फिंगर और इंडेक्स फिंगर के बीच में, इसका मतलब होता है यहाँ पे थोड़े स्पिरिचुअल होते हैं, भगवान पे थोड़ा आस्था भी रखते हैं, मेडिटेशन, योगा या शांति मन, ये सब इंडिकेशन होता है। और यहाँ पे जो छोटा सा गैप दिख रहा है तो थोड़े साई नेचर के भी होते हैं कुछ सर्टेन पॉइंट्स पे। नर्वसनेस इसमें नहीं है, इनका कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे जो मैं देख पा रहा हूँ ये जो लिटिल फिंगर है वो इंडेक्स फिंगर के टॉप फैलेंज को टच करके क्या ऊपर भी चली गई है। अब बात करता हूँ इनकी रेखाओं की। शुरुआत करेंगे इनकी heart line से। heart line में देख रहा हूँ स्टार्टिंग में इनका जो heart line है बहुत तरीकों से फॉर्क हुआ है। ये कुछ इस प्रकार से। इस फॉर्क का मतलब होता है कि बचपन में थोड़ा सा इमोशनल कनेक्शन या इमोशनल थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हुई है, क्योंकि आप यहाँ पे भी देख सकते हैं इनका जो life line है, life line में मैं देख पा रहा हूँ कुछ आरी रेखा है, क्रिस क्रॉस जिगजैग जैसी सिंबल बना रही है, तो दर्शा रहा है कि इनका बचपन थोड़ा स्ट्रगलिंग रहा है, स्ट्रगल फेज से गुजरे हैं। और यहाँ पे आइलैंड की आकृति बनते हुए मैं देख पा रहा हूँ। ये आइलैंड की आकृति दिखाती है कि इस एज में, इन दो एज में बचपन में थोड़ी कुछ सीरियस इंजरी भी होने के योग बनाती है। पढ़ाई में थोड़ा मन ना लगना, थोड़ा स्ट्रगल फेस से गुजरना, ये सब कुछ इंस्टेंट है यहाँ पे इस आइलैंड का सिंबल का मतलब। और साथ ही साथ यहाँ पे मार्स माउंट में देख रहा हूँ, एक्टिव मार्स की तरफ इनका जो रेखा है काफ़ी काट रही है इस life line को और mind line को, जो दर्शा रहा है गुस्से वाले बहुत हैं, कुछ भी काम होता है बहुत जल्दी जल्दी करते हैं हड़बड़ा के। हड़बड़ाहट का एक और सिंबल है, यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ ये सडन कर्व ले रहा है। ये जो थंब के नीचे से आपको दिख रहा है, ये अगर किसी सामान्य इंसान का आप हाथ देखेंगे तो नॉर्मल से ऐसे जाता है, लेकिन इनका मैं देख रहा हूँ ये सडन कर्व है, ऐसे गया फिर ऐसे मुड़ गया। तो ये कहने का मतलब होता है कि कुछ भी काम करते हैं तो थोड़ा जल्दबाजी, हड़बड़ाहट होता है, तो इनमें इनको थोड़ा फोकस करना पड़ेगा, थोड़ा अच्छे से समझ के या कुछ काम करके सोच विचार करके परिवार से सहमति से डिसीजन ले, हड़बड़ाहट ना ले, ताकि आने वाले समय में थोड़ी परेशानी हो सकती है। इसके बाद मैं देख रहा हूँ इनका लाइफ स्मूथ चल रहा है इमोशनली। फिर यहाँ पे एक थोड़ी सी डिस्टर्बेंस आई है, फिर ये थोड़ी सी आई है, आने वाली है, फिर ये थोड़ी आने वाली है, फिर उसके बाद इनका लाइफ बिल्कुल सही है। फिर ओल्ड एज में मैं देख रहा हूँ थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। ये मैरिज लाइफ बेसिकली ये बताता है। इससे पहले कुछ कुछ एज है, जैसे ये एज और ये एज जो हो गई, ये लगभग 35 के आसपास का एज बना रहा है। इस एज के आसपास इनको थोड़ा सा इमोशनली कनेक्शन या इमोशनल में थोड़ा सा फैमिली से रिलेटेड थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है, या फिर लव लाइफ थोड़ी सी प्रॉब्लम में जा सकती है, लेकिन उसके बाद बिल्कुल सही है और ओल्ड एज में थोड़ा सा दिक्कत आएगी ही आएगी। अब बात करूँ मैं mind line की, जो मैं mind line देख पा रहा हूँ, ये ये कुछ इस प्रकार से आ रही है। ये life line से बिल्कुल ही अलग है। ये हल्की या कहो तो थोड़ी सी हल्की सी अटैच है, तो ये अर्ली एजेस में दिखा रहा है थोड़ा फैमिली से डिटैचमेंट, मतलब उतना क्लोज नहीं, थोड़े साई नेचर या अकेले रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, फैमिली से दूर रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, या फिर ऐसी कुछ मजबूरी आ गई है अर्ली एज में जो फैमिली से दूर रहे हैं। और ये जो डिटैचमेंट है, ये डिटैचमेंट लगभग लगभग एज जो बना रहा है सत्रह के आसपास का एज बना रहा है, सत्रह अठारह रफली आप लेके चले, इसी के आसपास थोड़ा सा डिटैचमेंट इनका स्टार्ट हुआ है, लेकिन उससे पहले थोड़ा स्ट्रगल फेज चला है। लेकिन जब डिटैचमेंट हुई है उसके बाद इनका ज़िंदगी थोड़ा सही चला है, mind line फुल स्ट्रेट है, ये कुछ इस तरह से। वही अगर ये mind line नीचे की तरफ जा रही होती कुछ इस तरह से, तो दर्शाता है ऐसे नेचर को कि तो ये आर्टिस्टिक नेचर के हैं। लेकिन ये जो स्ट्रेट है ये प्रैक्टिकल नेचर के हैं, साइंटिफिक नेचर के हैं, जो होता है उन पे विश्वास करते हैं, खुद का इमेजिनेशन ज़्यादा क्रिएट नहीं करते हैं। और खुद का इमेजिनेशन अगर क्रिएट करना होता या चांसेस बनाता तो mind line नीचे की तरफ जा रही होती। इनकी पढ़ाई से भी रिलेटेड कोई परेशानी ज़्यादा नहीं आएगी आने वाले समय में, इनका पढ़ाई स्मूथ चलेगा। पढ़ाई का एक और सिंबल होता है कि हायर एजुकेशन के लिए अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो एक एजुकेशन लाइन की एक सिंबल होती है जो यहाँ पे दर्शाती है रिंग फिंगर और सैटर्न फिंगर के बीच में जो ये लाइन आपको दिख रही है, मैं कलर चेंज कर लूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। ये जो रेड कलर का लाइन मैं खींच रहा हूँ, इस लाइन अगर जिस किसी के हाथ में ये लाइन है तो समझ लीजिए अगर आप जीवन में या फ्यूचर में पढ़ना चाहते हैं हायर एजुकेशन, पोस्ट ग्रेजुएट या बड़े बड़े डिग्री जैसे अंडर ग्रेजुएट्स के हो गए, इंजीनियर हो गए, डॉक्टर हो गए, सीए हो गए, तो उनमें आपको सफलता ज़रूर मिलती है। थोड़ी मेहनत करनी ही पड़ती है क्योंकि ये सब डिग्री पाना अच्छे कॉलेजेस से इतनी आसान नहीं होती। अब बात करूँ इनकी life line की, तो स्टार्टिंग में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, थोड़ा सा स्ट्रगल फेज रहा है सत्रह सोलह साल तक का। उसके बाद मैं देख पा रहा हूँ ये थोड़ा सा अपने आप को उठाए हैं, थोड़ा मेहनत किए हैं। मैं थोड़ा जूम कर लूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से दिख जाए। यहाँ पे कुछ इस तरह से ये आइलैंड के बाद ये जो एज मैंने आपको बताया, ये लगभग लगभग सोलह साल के बाद यहाँ पे इनका लाइफ स्मूथ चलना स्टार्ट हो गया। स्मूथ ही नहीं, यहाँ पे इनका ये कुछ अपग्रेड्स लाइन भी होना स्टार्ट हो गया कुछ इस तरह से जो मैं देख पा रहा हूँ। और आने वाले समय में काफ़ी तरक्की करेंगे ये। इसी के साथ साथ मैं देख पा रहा हूँ ये जो लाइन आपको दिख रहा है ना, ये वाली लाइन, ये बहुत बड़ी तरक्की है इस एज में। इस एज में इस बंदे की बहुत अच्छी जॉब, सैलरी या कुछ लॉटरी टाइप लगेगी, लेकिन अपने मेहनत के दम पे ये कुछ ना कुछ करेगा। ये एज मैं बताऊंगा, पहले मैं कनेक्ट कर लूँ आगे चल के, फिर उसके बाद इन्हें फॉरेन का सेटलमेंट का ऑप्शन भी बहुत आएगा, बहुत बहुत कंट्री से आएगी, क्योंकि ये जो रेखाएं देख रहे हैं नीचे गिरते वक्त, अगर ये नीचे गिरने वाली रेखा ऊपर की तरफ होती कुछ इस तरह से, यहाँ पर ऐसे, तो मैं बैड इंडिकेशन बोलता, लेकिन ये नीचे गिरने वाली रेखा नीचे की तरफ है life line के, जो दर्शाता है कि आने वाले समय में इनको विदेश यात्रा एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच पाँच या छः छः विदेश यात्रा भी मिलेगी और इनमें से दो, तीन या चार भी आप बोल सकते हैं सेटलमेंट के भी ऑफर आ सकती है, वहाँ पे जॉब कर सकते हैं। इसी कनेक्शन के साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पे इनका जो luck line है, ये जो मून माउंट से जनरेट होकर सीधा सैटर्न माउंट तक जा रही है, जो ऐसे नेटिव को दर्शा रहा है कि लड़कियों से, जैसे अगर आप मेल हैं तो फीमेल से, या फिर अगर आप फीमेल हैं तो मेल से आपको सपोर्ट काफ़ी मिलेगा। और ख़ास करके मून माउंट का मतलब ही होता है समुद्र से रिलेटेड, सी से रिलेटेड, क्योंकि सी की जो वेव्स आती है वो मून का ही फैक्टर ज़्यादा यूज़ होता है। तो सात समुद्र पार जो हम लोग एंशिएंट एज में बोला करते थे, ये सारा मून से रिलेटेड होता है। तो इनका मैं देख पा रहा हूँ, इनका जो luck line है, किस्मत की जो रेखा है या फिर करियर लाइन है, ये मून माउंट से ही होके जा रही है। तो ऐसे नेटिव को दर्शाता है कि अगर आप विदेश जाएंगे तो बहुत ही अच्छा खासा आपको धन प्राप्ति, प्रमोशन, जॉब, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी और उनसे मिलेगी जो आपके अपोजिट जेंडर वाले फ्रेंड होंगे। और ये जो एज है, ये एज लगभग लगभग 43 का एज बना रहा है। फिर इसके बाद मैं इनका टोटल लाइफ कैलकुलेट करूँ, ये यहाँ पे टोटल मैं बता सकता हूँ लगभग जो इनका एज बना रहा है लाइफ स्पैन, ये 81 के आसपास का एज बना रहा है और 43 के आसपास या 42 के आसपास यहाँ पे कुछ ना कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। उससे पहले इनका लाइफ जैसा है थोड़ा स्मूथ चलेगा, हल्का अप्स एंड डाउन्स आएंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं है। मेहनत करेंगे, स्ट्रगल करेंगे, बिल्कुल सही है। लाइफ इनका लग्जरी रहेगा। यहाँ पे मैं बिजनेस लाइन भी देख लूँ या health line भी देख लूँ, तो स्टार्टिंग में मैं देख पा रहा हूँ इनका बिजनेस लाइन कुछ ऐसे टूट टूट के जा रहा है, ये कुछ इस प्रकार से। फिर उसके बाद देख पा रहा हूँ कि ये एकदम स्ट्रेट जा रहा है और सीधा, जो मैंने अपने पहले वीडियो में भी बताया है, मनी ट्रायंगल का बनने का योग दे रहा है। तो जिस किसी का भी ये मनी ट्रायंगल बनता है उनके जीवन में धन की कमी नहीं होती है। बस मेहनत करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप हाथ में हाथ धर के बैठे रहिएगा तो आपको बिल्कुल नहीं कुछ मिलने वाला। इसी के साथ मैं बात कर लूँ इनकी पर्वतों की, तो पर्वत में मैं देख पा रहा हूँ ये जो जुपिटर माउंट है, ये कुछ अंदर की तरफ दबी हुई है और लो सेट है, तो दर्शा रहा है कि इनके अंदर थोड़ा डोमिनेंसी कम हो सकती है। लोगों पे दबदबा बनाने का जो क्वालिटी होती है, जो लीडरशिप क्वालिटी बोलते हैं, वो थोड़ी सी वीक आ रही है जुपिटर माउंट के रेस्पेक्ट में। लेकिन इसी के साथ साथ स्पिरिचुअलिटी की तरफ काफ़ी जाएंगे, टीचिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर फ्यूचर में अगर टीचिंग क्वालिटी या टीचर का रोल करना है या कुछ किसी को सिखाना है तो उसमें आप बहुत अच्छे से जा सकते हो, क्योंकि ये रिंग ऑफ सोलोमन जो होता है ये आपको दर्शाता ही है कि आप अपने जीवन में स्पिरिचुअल के ओर या फिर कुछ टीचिंग से रिलेटेड कुछ और कुछ करेंगे तो आपको सफलता उसमें मिलेगी। यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ इनका सैटर्न माउंट जो है, ये सैटर्न माउंट काफ़ी वेल सेट है और ऊपर की तरफ है और पेट्रूडेड है, उठा हुआ है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे जो मैं आपको बताया करियर लाइन या luck line जो है या फेट लाइन जो है सैटर्न माउंट की तरफ जा रही है, तो एफिनिटी को दर्शा रहा है कि आने वाले समय में कंधे की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो जाएगी ही जाएगी, साथ साथ उसे निभाएंगे और बिल्कुल पूरा होगा। अगर ये luck line हट के दूसरी ओर चल जाती या इस तरफ चल जाती तो थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी में कमी आ जाती। तीसरा मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे अपोलो माउंट में थोड़ा नेम और फेम में थोड़ी कमी हो सकती है। नो डाउट कि धन वगैरह रहेगा, लेकिन नेम और फेम में कमी रह सकती है, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई खरी रेखा नहीं देख पा रहा हूँ। स्टार्टिंग में थोड़ी क्रिसक्रॉस देख पा रहा हूँ, लेकिन ये थोड़ी बैड इंडिकेशन हो जाती है। पॉलिटिकल कनेक्शन रहने का थोड़ा कम योग है, गवर्नमेंट से रिलेटेड कुछ कनेक्शन बनाती है वो वो भी थोड़ी कम योग है। ये ज़्यादा इंडिकेशन देता है, ये क्लियर जो आपका अपोलो माउंट है ये इंडिकेशन देता है कि आप प्राइवेट जॉब से रिलेटेड जो आप काम करेंगे या बिजनेस आप खुद का जो खोलेंगे वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। आपका अगर ये यही स्ट्रेट लाइन होता या यहाँ से तो कुछ ब्रांचेज निकलती, जो मैंने अपने पहले वीडियो में भी समझाया है, छह अलग अलग प्रकार की रेखाएं luck line, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं, उसमें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। अगर ये ऐसा रहता तो आपको गवर्नमेंट से रिलेटेड कनेक्शन बिल्कुल रहता, पॉलिटिकल कनेक्शन बिल्कुल रहता, लेकिन अभी थोड़ा सा चांसेस कम बनाता है। ये आपकी हाथ के एनालिसिस कर रहा हूँ तो ये आपके दम पे, ना कि आपके फैमिली पे। और बुध पर्वत की बात करूँ तो बुध पर्वत भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बुद्धि आपकी कितनी है वो काफ़ी अच्छी है, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ ये लिटिल फिंगर से बिजनेस से रिलेटेड कुछ कार्य करना चाहते हैं तो अच्छी है। यहाँ पे मैं कुछ कुछ छोटी छोटी रेखाएं देख रहा हूँ जो हीलिंग क्वालिटी देती है, जैसे आपका कुछ बैंक करप्ट हो गया या फिर कुछ बैलेंस चोरी हो गया या फिर फ्रॉड में आप फंस गए, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेने की बात है, आप उसे रिकवर बहुत जल्दी कर लेंगे, क्योंकि ये जो हीलिंग क्वालिटी है आपके पास काफ़ी अच्छी है। इसी के साथ मैं बात करूँ यहाँ पे मार्स माउंट की, मार्स माउंट में मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे एक, एक रेखा नजर आ रही है जो दर्शा रहा है कि कोर्ट कचहरी की भी चक्कर आपको काटनी पड़ सकती है।
किसी चीज़ से भी रिलेटेड हो सकती है। मोस्टली ये धन से रिलेटेड ही बताती है, ज़मीन हो गया, जायदाद हो गया या आपका प्रॉपर्टी खुद का हो गया आने वाले समय में, तो वो कोर्ट कचहरी का चक्कर आपको बिल्कुल दिलवाएगा। फिर यहाँ पे मैं देख रहा हूँ मून माउंट भी काफ़ी उभरा हुआ है, पेट्रूडेड है, तो ऐसे नेटिव को दर्शा रहा है कि आने वाले समय में पेट से रिलेटेड थोड़ी प्रॉब्लम आपकी हो सकती है, स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई, तो आपको थोड़ा सा हेल्थ पे भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आने वाले समय में। फिर यहाँ पे आपका वीनस माउंट भी काफ़ी अच्छा उभरा हुआ है, तो सेक्सुअली एक्टिव रहेंगे, पर्सनैलिटी काफ़ी अच्छी रहेगी आपकी। और ओवरऑल मैं पर्वतों की बात कर लूँ तो काफ़ी गुड इंडिकेशन है, बस थोड़ा हेल्थ पे थोड़ा ध्यान रखना है। और खर्चीले हैं ठीक है, पैसे भी थोड़ा जमा करें जो आप आगे करना चाहते हैं अपने गोल के लिए, तो वो काफ़ी अच्छी रहेगी आपके लिए। और यहाँ पे मैं जो देख पा रहा हूँ, ये जो आपका तिल है, ये काला तिल आपके थंब पे बना रहा है, तो थंब का मतलब ही होता है लीडरशिप क्वालिटी। अगर आप अपने जीवन में कुछ लीडरशिप क्वालिटी या डोमिनेंस वाला कोई जॉब करना चाहते हैं तो उसमें आप थोड़ा सा मार खा जाएंगे। तो इस तिल के वजह से आपको थोड़ा सा डीफेम भी मिल सकता है अगर आप कुछ डोमिनेंसी वाला या ज़्यादा हायर लीडरशिप क्वालिटी वाला आप जॉब करना चाहेंगे तो थोड़ी दिक्कत आ सकती है। इसके भी उपाय है, वो उपाय मैं आपको बता दूंगा। अब बात करता हूँ इनकी मैरिज और चिल्ड्रन लाइन की। तो मैं जहाँ तक देख पा रहा हूँ इनका स्टार्टिंग में कोई अफेयर नहीं रहा है। फिर उसके बाद मैं देख पा रहा हूँ ये जो लाइन है एक ही सिंगल लाइन है जो दर्शा रहा है कि ये जिनके साथ भी रहेंगे एक के साथ ही अपना जीवन बिताएंगे, ट्रू रहेंगे, ट्रस्ट वर्दी रहेंगे। क्योंकि यहाँ पे मैं ज़्यादा फॉर्क भी नहीं देख पा रहा, कुछ इस प्रकार से फॉर्क होता तो मैरिज लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंस हो जाती, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। और ये जो एज बना रहा है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये टोटल मैं पचास वर्ष को लेके चलता हूँ। अगर आप विदेशी हैं या इंडिया से बाहर या फॉरेन ब्रीड रखते हैं तो ये पचास बढ़ के साठ हो जाता है। लेकिन आप इंडियन हैं तो इंडियन के हिसाब से आप पचास वर्ष लीजिए, पचास का आधा मैं यहाँ से करता हूँ तो ये आपका जाता है पच्चीस वर्ष। तो उस हिसाब से ये जो आपका एज बना रहा है marriage line का, ये जो मैं देख पा रहा हूँ आपका, ये जो है marriage line का, ये लगभग लगभग आपको छब्बीस या बहुत से बहुत सत्ताईस के आसपास का एज होगा मैरिज के लिए। ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा मैरिज का। अगर आप इसे जरा सा भी लेट करेंगे या जरा सा भी पहले करेंगे तो थोड़ी दिक्कतें आ सकती है। फिर उसके बाद आने वाले समय में यहाँ पे मेरे को दिख रहा है कि ये छोटी सी रेखा है, लेकिन ये नेग्लेक्टेड है। अगर बहुत ज़्यादा गहरी रेखा होती तो मैं ये कह पाता कि शादी के बाद भी एक अफेयर होने का चांसेस होता। फिर यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कुछ, मैं इसे थोड़ा थिकनेस छोटा कर लूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से पता चल जाए। ये लगभग लगभग तीन प्रोमिनेंट खड़ी रेखाएं हैं जिसमें आपको दिखा रहा है कि आने वाले समय में आपके तीन बच्चे होने के योग हैं। जेंडर डिस्क्लोजर मैं नहीं करता। और ओवरऑल मैं पाल्म के एनालिसिस कर लूँ तो वेल एंड गुड है, बस थोड़ा गुस्से पे आपको कंट्रोल करना होगा।
शादी के बाद थोड़ा सा ठीक से रहना होगा, थोड़ा ध्यान नहीं भटकाना होगा, क्योंकि ये बन रही है रेखा, आने वाले समय में ये बन भी सकती है। तीसरा, थोड़ा प्रैक्टिकल रहना होगा। चौथा आपका यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ क्रॉस का निशान है, और ये जो luck line है heart line से मिल रही है, तो चांसेस बना रहा है आपका लव मैरिज का। थोड़ा कोर्ट कचहरी से मामला हो तो आप दूर रहें, अवॉइड करें लड़ाई को, क्योंकि गुस्सा आपके पास बहुत है, सडन एक्शन आप ज़्यादा लेते हैं, तो इन सब चीज़ों पे थोड़ा फोकस करें, मेडिटेशन करें, क्योंकि स्पिरिचुअलिटी की ओर आप जाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मेडिटेशन करें, दिमाग को शांत रखें, कंधों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी बहुत ज़्यादा रहेगी, तो इन सब चीज़ों पे ध्यान रखें। हायर एजुकेशन आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल आपको होगी। साथ साथ थोड़ा इमोशनली थोड़ा सा दिक्कतें आएंगी, इमोशनल कनेक्शन, इमोशनल मैटर में थोड़ा सा आप मात खा जाएंगे। लेकिन ओवरऑल मैं देखा जाऊँ करियर के प्रोस्पेक्टिव में आप वेल एंड गुड हैं। बिजनेस करना चाहते हैं बिजनेस भी कर लें, बिजनेस नहीं करना चाहते हैं आप जॉब करना चाहते हैं आप वो भी कर लें, लेकिन गवर्नमेंट से रिलेटेड अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो थोड़ी दिक्कतें आ सकती है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। तब तक के लिए गुड बाय।